हेलो फ्रेंड्स, मैं Neeru Jindal SHRI HARI crochet knitting channel की तरफ से आप सबका अपने चैनल में स्वागत करती हूँ। आज देखिए मैं आपके लिए बहुत ही सुंदर ड्रेस लेकर आई हूँ। देखिए जो इसका बेस है वो भी मैंने नए तरीके से बनाया है, बहुत ही आसान है। देखिए बहुत ही सॉफ्ट बनकर आता है जी। तो चलिए इसे हम बनाना स्टार्ट करते हैं। देखिए अगर आपको हमारी ड्रेसेस पसंद आती है वीडियोज़ तो आप प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट बॉक्स में लिखकर राधे राधे ज़रूर बताइए कि आपको हमारी ड्रेसेस कैसी लगती हैं। और जो भी अभी तक चैनल पर नहीं है प्लीज़ जल्दी से जल्दी चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबाएं। तो चलिए हम इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। देखिए इसे चौदह नंबर के क्रोशे से टू पॉइंट फाइव एम एम से बनाया है और बेबी फूल से मैंने इसको बनाया है। देखिए इसको हम हर साइज़ में बना सकते हैं, छोटे से लेकर बड़े तक। जीरो नंबर, एक नंबर, दो के लिए देखिए हमने यहाँ पे इसके अंदर देखिए मैंने छः छः तक राउंड बनाए हैं। आप यहाँ तक राउंड बना लें। अगर जीरो के लिए आप सिर्फ इतना रखेंगे, एक राउंड बनाएंगे तो चाहे आप बीडिंग साइड में कर लें, ये ना बनाएं तो भी ठीक है। तो अगर एक राउंड बनाने के बाद बनाएंगे तब भी आप बना सकते हैं। दो नंबर, तीन नंबर के लिए हमने एक राउंड कम कर देना है यहाँ से। और चार नंबर, पाँच नंबर, छः नंबर के लिए हमने इतना ही घेरा बना लेना है आपने। देखिए ये दस इंच के करीब घेरा बनकर आया, दस या साढ़े दस इंच के करीब। छः नंबर के लिए आप इसका एक राउंड और बना लें। अगर आप इतना ही रखना चाहते हैं तो इतना भी रख सकते हैं छः नंबर के लिए। तो चार, पाँच, छः के लिए इतना रखें, सात नंबर के लिए आप एक राउंड और बना लें। तो इस तरह से आप इसको बढ़ बढ़ा सकते हैं। देखिए सात नंबर के अंदर हमारे पास एक कली भी ज़्यादा बनेगी तो हमारा जो घेरा है वो अपने आप ही बढ़ जाएगा। इसी तरह से आप इसको बढ़ाते हुए आठ नंबर के लिए, नौ नंबर के इस तरह से बना सकते हैं। और देखिए ये मुकुट है, इस तरह से आप सभी साइजेस को इसको बना सकते हैं। देखिए ये तीन नंबर, चार नंबर, पाँच नंबर के लिए बनाया है। पाँच नंबर के लिए हमने पचास चैन लेनी है, छः नंबर के लिए सॉरी तीन, चार, पाँच के लिए हमने इतनी ही लेनी है। और आप उससे दो नंबर के लिए आप चालीस चेन ले लें। इस तरह से हमने इसको, बाकी मैंने आपको कई वीडियोस में इस कैसे नाप लेना है वो भी बताया हुआ है। चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। पाँच नंबर की चोली मैंने बना ली है। आपको देखिए जिस भी साइज़ की ड्रेस बनानी है, मैं सभी चोलियों का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, वहाँ से लेकर आप चोली बना लें पहले, जो भी साइज़ की आपको चाहिए। देखिए जो डिज़ाइन का छोटी बड़ी ड्रेस में स्टार्ट करने का मेथड्स एक ही है। तो देखिए हमने इसके अंदर देखिए मेरे पास अट्ठाईस डबल क्रोशिया हैं। तो हमने क्या करना है, देखिए इसके अंदर हमने आठ सात कलियां रखेंगे। देखिए सात कलियां हमने रखनी है। एक के लिए हमें चार चैन की ज़रूरत होती है, सात चौका अट्ठाईस। अगर आपके पास एक आधी चैन यहाँ पे कम या ज़्यादा, देखिए ये पाँच नंबर के लिए है, चार और पाँच का मेरा सेम साइज़ होता है। अगर देखिए आपका तीन नंबर छः नंबर में है, मान लो छः नंबर में आठ कलियाँ बनेंगी, चार नंबर में और पाँच नंबर में मेरा एक बनाती हूँ मैं। तीन नंबर के लिए देखिए हमारे पास है यहाँ डबल क्रोशिया होता है, वहाँ पे हम तीन तीन से बनाएंगे, तो वहाँ पे हम छः भी रख सकते हैं जो डिज़ाइन रख रहे हैं। तो देखिए अब हमने चार और पाँच के लिए बनानी है, छः के लिए सिर्फ हमारे पास चार डबल क्रोशिया ज़्यादा होते हैं तो एक कली ज़्यादा बनेगी, आठ कलियाँ बनेगी। अब देखिए हमने यहाँ से हमने स्टार्ट करना है, यहाँ सिंगल क्रोशिया बनाया एक बार, फिर दो बार, दो बार सिंगल क्रोशिया बनाया। अब देखिए एक दो तीन, तीन चैन बनानी है हमने। तीन चैन बनाकर दो नीचे से स्किप करेंगे, थर्ड चैन में सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। देखिए ये चार पे हमारा एक बन गया। ये हमने लूप बनाने हैं जिसके ऊपर हमारे डिज़ाइन स्टार्ट करना है। अब देखिए दो, दो सिंगल क्रोशिया हो गए। अब फिर से हमने एक दो तीन, तीन चैन बनाने हैं, दो नीचे से स्किप करेंगे, थर्ड के अंदर सिंगल क्रोशिया बनाएंगे, फिर से एक सिंगल क्रोशिया और बनाएंगे। देखिए एक दो तीन, तीन चैन बनाएंगे, दो नीचे से स्किप करेंगे, फिर सिंगल क्रोशिया, फिर उससे नेक्स्ट वाले में सिंगल क्रोशिया, फिर तीन चैन, फिर दो स्किप करेंगे नीचे से सिंगल क्रोशिया बनाने हैं, फिर दो चैन में दो सिंगल क्रोशिया, फिर से देखिए तीन चैन। अब देखिए एक दो, दो छोड़ेंगे, थर्ड में सिंगल क्रोशिया, फिर नेक्स्ट चैन में सिंगल क्रोशिया, फिर तीन चैन, फिर दो में सिंगल क्रोशिया, एक दो। देखिए अब हमारे पास यहाँ दो बच गए हैं, एक और दो। अब तीन चैन बनाकर जो ये फर्स्ट वाला सिंगल क्रोशिया है यहाँ पे इसको हम स्लिप स्टिच कर देंगे। यहाँ पे स्लिप स्टिच से इस राउंड को जोड़ देंगे। देखिए हम टोटल काउंट कर लेते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः और सात। देखिए इस तरह से हमारे पास ये सात हमने बनाने हैं। अब इसके ऊपर हमारा जो डिज़ाइन बनाना है वो स्टार्ट होगा। देखिए इस कलर को हमने कट कर देना है यहाँ से। देखिए अब हम वाइट कलर से स्टार्ट करेंगे। यहाँ से दो हमने तीन की चैन बनाई हुई है यहाँ से। देखिए सबसे पहले हमने यहाँ पे वूल अटैच करनी है। अब देखिए हमने यहाँ पे थोड़ा सा लॉन्ग करके इसको दो तीन चार, देखिए हमने यहाँ पे चार बार वन लेना है, पफ बनाना है इस तरह से। अब दो चैन बनाएंगे, दो चैन बनाकर यहीं पे एक पफ और बनाना है।
इसको इकट्ठा निकालना है। अब इसको लॉक करना है। अब देखिए हमारे पास यहाँ दो है तो दो चैन बनाएंगे हम, एक दो, दो चैन बनाकर अब हमने नेक्स्ट जो हमारे ये लूप है इसके अंदर पफ बनाना है। अब दो चैन बनानी है। अब इसी के अंदर एक पफ और बनाना है। अब दो चैन बनानी है, फिर से नेक्स्ट में बनाना है, नेक्स्ट लूप में। इस तरह से हमने देखिए इसको कंप्लीट करना है। सेवन लूप बनाए हैं हमने, सभी के अंदर दो दो पफ बनाने हैं हमने, दो दो चैन बनानी है। देखिए एक पफ बनाएंगे, दो चैन, फिर यहीं पे एक पफ, फिर दो चैन, फिर यहाँ पे एक पफ, दो चैन, एक पफ, फिर दो चैन। इस तरह से इस राउंड को कंप्लीट करेंगे। देखिए इस तरह से हमारा ये राउंड कंप्लीट हो गया। एक दो तीन चार पाँच छः सात। अब देखिए हमने इसको यहाँ पे दो चैन बना ली हैं और इसके ऊपर वाले पफ में हमने इसको यहाँ पर अटैच कर देंगे इस तरह से। देखिए ये हमारा इस तरह से जो राउंड बनकर आ गया है। अब देखिए हमने इसको कट करना है। देखिए अब हमने सेकंड कलर लगाना है यहाँ से। देखिए पफ के ऊपर जो चैन है वहाँ पे हमने क्रोशी को डालकर ये कलर को हमने अटैच करना है, ये वाले कलर की वूल को। अब एक चैन बनानी है। अब देखिए हमने इसको ऊपर खींचना है। यहाँ पर देखिए एक तो हमारा ये काउंट होगा, दो और तीन। देखिए हमने तीन तीन बार बल देने हैं। अब इसको हमने देखिए इस तरह से बंद कर दिया। अब एक चैन बनानी है, फिर से थोड़ा ऊपर खींचना है। अब हमने देखिए यहीं से इसको उठाना है, एक दो तीन। अब देखिए हमने फिर से यहीं से एक पफ बनाना है। यहाँ से फर्स्ट पफ बनाया था, देखिए दो पफ हो गए। अब तीसरा पफ हमने नेक्स्ट पफ के ऊपर से बनाना है इस तरह से। तीन पफ हो गए। अब तीन पफ को इकट्ठा लॉक करना है। इस तरह से पहले वूल को पकड़ेंगे, तीनों में से इकट्ठा निकाल लेंगे। देखिए इसको इकट्ठा निकाल के इसको टाइट लॉक करना है। देखिए इस तरह से हमारा एक फ्लावर कंप्लीट हो गया। अब इस वाले को कम करना है। एक चैन डालकर इसको लंबा करेंगे धागे को और यहीं से देखिए यहीं से जो एक पॉइंट बना हुआ है यहाँ से क्रोशे को डालना है। दो तीन, तीन बार बार लेना है। देखिए हमने पूरा जब, जब तक ड्रेस बनानी है, एक पफ हो गया। अब यहाँ पे बनाना है एक पफ।
अब दोनों को इकट्ठा बंद करना है कि इसको पकड़ के रखना है, पूरा टाइट खींचने के बाद इसमें से क्रोशिया को डालकर इसको लॉक करना है। देखिए पहले हमारे पास दूसरी तरह से पफ बनाई थी, अब हमने इस तरह से पफ बनानी है। दो पफ बन गए हमारे। अब हमने देखिए एक चैन बनानी है। एक चैन बनाकर अब नेक्स्ट पे बनाना है। देखिए ये पफ के ऊपर जो ये वाली चैन दिखाई दे रही है, यहाँ से पफ बनाना है हमने तीन बार। देखिए सबसे पहले हमने एक पफ को लॉक करना है, फिर एक चैन बनानी है, फिर सेकंड बार हमने तीन पफ इकट्ठे बंद करने हैं। देखिए जो चैन होती है उसमें से डालना है हमने, तीन हो गई। अब हमने देखिए दूसरा यहाँ से डालना है, दो पफ। अब तीसरा ये वाले पफ के ऊपर से, देखिए तीन हो गए। अब इसको इसको पकड़ेंगे अंगूठे से। अब इसको थोड़ा खींचना भी है ताकि जब हम क्रोशिया को इसके अंदर से लेकर जाएंगे हमारे हाथ से ये धागा छूटे नहीं। तो अब टाइट करने के बाद हमने इसको इस तरह से निकालना है। देखिए इस तरह से ये एक कंप्लीट हो गया। अब इसको करना है। अब हमने दो पफ बनाकर लो इकट्ठे करने हैं। पहले एक चैन बनाएंगे, अब इसको यहीं से एक पफ बनाना है, हो गया एक। अब दूसरा यहीं से। अब देखिए इसको पकड़ेंगे इस तरह से, इसको पूरा टाइट कर देना है, खींच देना, सारे धागे एक जैसे हो जाते हैं। तो बाद में देखिए क्रोशिए में इसको डालकर इस तरह से निकालना है। देखिए इस तरह से हमारा बन जाएगा। इस राउंड को हमने इसी तरह से कंप्लीट करना है। फिर एक चैन बनाएंगे, फिर नेक्स्ट पे बनाएंगे दो दो, इस तरह से करते हुए। देखिए सबसे पहले हमने एक पफ को लॉक किया, फिर तीन पफ बनाए, एक इसके ऊपर, दूसरा इधर, तीसरा इधर, तीनों को इकट्ठा लॉक किया। फिर दो पफ बनाए, एक यहाँ पे और एक यहाँ पे, दोनों को इकट्ठा लॉक कर दिया। देखिए हर बार ऐसे ही करना है, चाहे हमारे पास जहाँ पे दो हो, तीन हो, चार हो। फर्स्ट सब स्टार्टिंग में एक पफ बंद होगा, फिर तीन तीन, जितने भी हमारे पास बीच में फ्लावर बढ़ाने हैं, लास्ट में फिर दो, इस तरह से हमने करना है। चलिए इस राउंड को कंप्लीट कर लेते हैं। देखिए हमारा यहाँ पे राउंड कंप्लीट हो गया है।
अब हमने देखिए एक चैन बनाकर यहाँ पे इसको लॉक करना है, यहाँ पे इसकी चैन के ऊपर इस तरह से। देखिए इस तरह से ये राउंड कंप्लीट हो गया। अब हमने यहीं से स्टार्ट करना है एक चैन बनाकर, यहाँ से दो तीन, ये सबसे फर्स्ट पफ बनाता सबसे बनाना होता सबसे पहले। अब एक चैन बनाएंगे, अब यहीं से पफ स्टार्ट करेंगे। देखिए एक बन गया, अब दूसरा यहीं से बनाना है, दो पफ हो गए। अब तीसरा यहाँ पे, देखिए अब तीन पफ हो गए। इसको पकड़ेंगे, तीनों को इकट्ठा निकाल लेंगे। इसको देखिए इस तरह से हम सेट करेंगे तो बिल्कुल अच्छे से सेट हो जाता है। देखिए इस तरह से। अब इसको क्रोशी में डालकर इसमें से निकाल कर सीधा इसमें से निकाल देंगे और एक चैन डाल देंगे। देखिए ये तीन पफ से हमारा एक डिज़ाइन कंप्लीट हो जाता है। अब ये दूसरा स्टार्ट हो गया, अब फिर से तीन पफ बनाएंगे। देखिए पहले हमारे पास ये दो सेट बने थे, अब ऊपर तीन बनेंगे। देखिए अब चैन यहीं से बनाएंगे, एक चैन डाल रखी हमने, एक पफ, दूसरा यहाँ, दो, तीसरा यहाँ कॉर्नर पे। अब हमारे तीन पफ हो गए हैं। अब देखिए इसको पकड़ेंगे यहाँ से। देखिए देखने में लगता है कि अलग अलग है, जब हम देखिए इसको ऐसे सेट करेंगे इस तरह से, देखिए हमने इसको सेट कर देना है, इसको पकड़े रखना है धाग में। देखिए इस तरह से धागे को, और इसमें से हमने क्रोशिया डाल लेना है और इकट्ठा इसमें से निकालना है। देखिए कितनी फिनिशिंग से बन जाता है, ये बीच में स्टार जैसा बन जाता है। अब देखिए हमारा एक दो, दो कंप्लीट हो गए, तीसरा। अब लास्ट में हमने दो पफ इकट्ठे बंद करने होते हैं, एक तो यहीं पे बनेगा और एक यहाँ कॉर्नर पे। अब देखिए इसको पकड़कर इसको इस तरह सेट कर देंगे। अब इसको क्रोशी में डाल लेंगे और इस तरह से। देखिए अब हमारे पास तीन डिज़ाइन हो गए। ऊपर वाले पफ देखिए लंबे जो पफ है वो तीन बन गए हमारे पास, पहले नीचे दो थे अब तीन बन गए। उसके बाद देखिए चार बनेंगे। हर एक डिज़ाइन हमारा एक, एक दो तीन कॉर्नर पे चार, फिर चार बनेंगे। अब देखिए हमने एक चैन बनानी है। अब नेक्स्ट पे जाना है यहाँ, पहले तो कॉर्नर पे बनाना होता है हमने एक पफ, देखिए इस डिज़ाइन को आप बेबी वूल से ही बनाइएगा, मोटी वूल से नहीं बनेगा, बहुत सॉफ्ट बनकर आता है। देखिए डिज़ाइन ये इस तरह से एक पफ बनाए हैं, एक चैन बनाएंगे, फिर फिर से यहीं पे एक पफ बनाएंगे। देखिए चैन को इधर इधर से डालेंगे हम। अब दूसरा फिर यहीं से, दो, थर्ड हमने यहाँ से नेक्स्ट पॉइंट से स्टार्ट करना है। देखिए तीन पफ हो गए। अब इसको पकड़ेंगे और इकट्ठा निकाल देंगे। अब देखिए इसको इस तरह से इकट्ठा किया, सारे इकट्ठे हो जाते हैं सेट। अब इसको निकाल देंगे। अब फिर से हमने चैन बनानी है। अब दूसरा पफ हमने यहाँ से, तीन हो गए। अब दूसरा यहाँ से बनाएंगे। अब थर्ड हम यहाँ से बनाएंगे। तीन हो गए। अब इसको पकड़कर धागे को इस तरह से अब एक चैन बनाएंगे। अब दो पफ बनाने हैं हमने, एक तो यहीं से बनेगा, अब दूसरा हमारा यहाँ कॉर्नर से। अब दोनों को इकट्ठा बंद कर देंगे। देखिए कितने फिनिशिंग से बनते हैं और इसकी देखिए बिल्कुल सॉफ्ट बनकर आती है, मोटा नहीं बनता बिल्कुल भी, तो बिल्कुल सॉफ्ट बनता है। बेबी फूल से बनाएंगे तो बहुत अच्छा बनकर आएगा। अब एक चैन बनाएंगे, अब फिर नेक्स्ट इसी तरह से हमने इस राउंड को कंप्लीट करना है। देखिए पहले हमारे पास दो थे, अब तीन बन गए डिज़ाइन, तीन के ऊपर चार बनेंगे। चलिए इस तरह से हम बना लेते हैं, इसको पूरा कर लेते हैं ये राउंड। देखिए इस तरह से हमारा राउंड कंप्लीट हो गया है। एक दो तीन तीन बन गए हैं। अब हमारे पास यहाँ पे फोर बनेंगे। एक चैन डालकर यहीं से स्टार्ट होगा। देखिए जो यहाँ पफ के ऊपर चैन होती है वहाँ पे बनाना है हमने। अब एक चैन बनाकर फिर से इसको एक पफ, दूसरा यहाँ से, तीसरा यहाँ से।
देखिए इस तरह से पकड़कर हमने इसको इस तरह से लॉक करना है। देखिए अब हमने चैन डालनी है, फिर से यहीं से स्टार्ट करना है। एक पफ, दूसरा यहाँ से, तीसरा यहाँ से। हर जो देखिए ये इस तरह से जो पफ है उसके सेंटर में से हमने इसको बनाना होता है। तीन पफ हो गए। अब इसको पकड़ेंगे देखिए इस तरह से, बिल्कुल सेट हो जाते हैं ये। अब इसमें से क्रोशिया डालेंगे, पहले इसमें से निकालेंगे, फिर इसमें से निकालेंगे। अब एक चैन डालेंगे, फिर यहीं पे पफ बनाएंगे, एक हो गया। अब दूसरा यहाँ से, अब तीसरा यहाँ से, तीन हो गए। अब इसको देखिए हमारे एक दो तीन कंप्लीट हो गए। हमने यहाँ पे अब चार बनाने हैं। अब एक चैन बनाकर अब एक तो हमारा यहीं पे बनेगा। लास्ट में हमने दो पफ बंद करने होते हैं, एक ऊपर और एक यहाँ पे फिर से नीचे कॉर्नर पे। एक दो तीन चार, चार हो गए। अब यहाँ पे भी चार बनेंगे। इस तरह से राउंड को कंप्लीट करेंगे। देखिए चार, चार के ऊपर पाँच, एक यहाँ से दो तीन चार पाँच। यहाँ पे सबसे पहले एक पफ बनाएंगे, फिर तीन पफ बनाएंगे, फिर तीन पफ बनाएंगे, फिर तीन पफ बनाएंगे, फिर दो पफ बनाएंगे। इस तरह से हमने चार के ऊपर पाँच बना लेने हैं। चलिए चार का राउंड और पाँच का राउंड हम कंप्लीट कर लेते हैं। देखिए इस तरह से हमने इसको कंप्लीट किया है। देखिए मैंने इसके अंदर एक दो तीन चार पाँच छः छः बना दिए हैं। देखिए फोर्थ में आपको डालना बताया था, फिफ्थ का बताया था। हर राउंड में हमारा एक एक बढ़ जाता है, छः बन गए हैं। अब देखिए हमने इसके ऊपर लास्ट में बीडिंग करनी है। अब देखिए यहाँ पे ये कंप्लीट हो गया है। अब देखिए इसको हमने यहीं से इस तरह से सिंगल क्रोशिया बनाना है। अब देखिए हमने एक, दो दो बार बल लेना है और यहाँ पे देखिए जो पफ का ये पॉइंट होता है यहाँ यहाँ पे हमने पहले देखिए इसमें से निकालना है, फिर इसमें से, फिर इसमें से और फिर इसमें से, फिर दो बार बल लेंगे। यही इसी पॉइंट से पहले देखिए इसमें से निकालेंगे जो हम लेकर आए हैं, एक, दो, तीन और चार, फिर दो बार बल लेंगे, पहले इसमें से, फिर इसमें से, तीन, दो बार बल लेंगे। उसी में से हमने देखिए पहले देखिए जो हमने स्टिच निकाला है सिंगल, एक में से निकालना है, फिर दो दो में से निकालना है, टोटल चार बार हो जाता है। फिर दो बार बार देखिए चार बार कर लिए, अब पांचवी बार पहले एक में से निकालना है, फिर दो दो में से निकालना है, दो बार बार लेते हुए दो चार छः बार हो गया। अब सातवीं बार, अब आठ, अब नौ, एक ही जगह से हमने नौ बार बनाना है इसी तरह से। अब हमने देखिए जो नेक्स्ट पफ का ये पॉइंट है यहाँ, इसको स्लिप स्टिच करना है इस तरह से। देखिए इस तरह से बनेगा। स्लिप स्टिच करने के बाद फिर से देखिए हमने इसके अंदर दो बार बार लेना है। अब नेक्स्ट पॉइंट के यहाँ पे आना है, यहाँ पहले एक बार फिर दो दो बार, इस तरह से करते हुए देखिए हमने सभी जगह से बना लेना है पूरे राउंड में से। देखिए इस तरह से हमारा राउंड कंप्लीट हो गया है। अब देखिए हमने यहाँ पे डिज़ाइन बनाना है। देखिए जो हमने दो पफ के बीच में ये दो दो चैन बनाई थी, इसके ऊपर डिज़ाइन बनाएंगे। देखिए पहले हमने यहाँ पे वूल अटैच कर लेनी है। अब देखिए एक, दो, तीन, चार, चार चैन बनानी है हमने। अब तीन, दो बार बल लेना है, ट्रिपल क्रोशिया बनाना है यहाँ से जो चैन है ये, एक बार, दो बार, ये तीन बार, फिर से दो बार बल लेंगे। इसी चैन में से बनाते जाना है हमने।
तीन बार हो गया। अब फोर्थ बार ट्रिपल क्रोशिया, फोर्थ बार ट्रिपल क्रोशिया करने के बाद हमने चार चैन बनानी है। एक, दो, तीन, चार। चार चैन बनाने के बाद देखिए अब यहीं पे फिर से हमने ट्रिपल क्रोशिया बनाना है दो बार बल लेकर। इस तरह से, इस तरह से हमने ये डिज़ाइन बनाना है। अब देखिए फिर से हमने यहाँ, यहाँ पे नहीं बनाना, जो दो डबल क्रोशिया के बीच में हमने देखिए इस तरह से इसको हम क्रोशिया से निकाल लेंगे, यहाँ पे बनाना है। फिर से ट्रिपल क्रोशिया दो बार बल लेंगे। इस तरह से हमने सभी, हमारे पास सात जगह पे हमने कलियाँ स्टार्ट करी थी, सेवन जगह पे, तो सेवन जगह पर ही हमने इस तरह से इसको बनाना है। चार चैन बनाएंगे। देखिए इसको थोड़ा इधर की साइड कर देंगे। फिर से हमने चार बार यहाँ पे ट्रिपल क्रोशिया बनाना है। इस तरह से ये बहुत ही सुंदर बनकर आएगा। देखिए इस तरह से हमने इसको कंप्लीट कर लेना है पूरा। देखिए एक कली के ऊपर एक बनेगा, अब यहाँ पे बनेगा, फिर यहाँ पे, फिर यहाँ पे, फिर यहाँ पे, फिर यहाँ पे। इस तरह से हम इस राउंड को कंप्लीट कर लेते हैं। इस तरह से ये बनकर आ गया है। अब देखिए हमने इसको अटैच कर देना है यहाँ पे। फर्स्ट देखिए जो हमने चार चैन बनाई थी ऊपर वाली चैन में, इसको हम स्लिप स्टिच से अटैच कर देंगे इस तरह से। अब एक चैन डालकर इसको हमने कट कर देना है। देखिए अब हमने इसकी बीडिंग करनी है।
देखिए इसको यहाँ से स्टार्ट करेंगे फर्स्ट वाले से। सिंगल क्रोशिया से हमने देखिए बीडिंग करनी है। देखिए इसके अंदर अब देखिए हमने चार सिंगल क्रोशिया बना दिए हैं। अब हमने देखिए एक दो तीन चार, चार चैन बनानी है और इसके अंदर हमने स्लिप स्टिच करना है। फिर हमने एक दो तीन चार, चार चैन बनानी है, फिर से करना है सिंगल क्रोशिया। फिर एक दो तीन चार पाँच, पाँच चैन बनानी है, फिर से सिंगल क्रोशिया करना है। फिर चार चैन बनाएंगे, फिर सिंगल क्रोशिया करेंगे, फिर चार चैन बनाएंगे, फिर सिंगल क्रोशिया करेंगे। देखिए इस तरह से हमने देखिए यहाँ पे पहले हमने यहाँ पे सिंगल क्रोशिया करना है, नहीं तो ये चार चैन बाहर ही रह जाएगी। पहले यहाँ पे सिंगल क्रोशिया करेंगे, फिर चार चैन बनाएंगे। अब सिंगल क्रोशिया, तीन चार, चार चैन, सिंगल क्रोशिया, दो बार चार चैन हो गई। अब पांच चैन, फिर से सिंगल क्रोशिया, अब चार चैन, इस तरह से। अब हमने देखे जो चार हमारे पास सिंगल क्रो, ये इसके ऊपर हमने सिंगल क्रोशिया बना देना है।
देखिए इस तरह से हमने करना है। देखिए पूरा बन जाएगा तो ये बहुत सुंदर बनकर आएगा। अब देखिए हमने यहाँ पे बनाना है सिंगल क्रोशिया। अब फिर से नेक्स्ट चार हैं हमारे पास, वहाँ पे बनाना है। इस तरह से हमने सभी पे बना लेना है। पहले सिंगल क्रोशिया, फिर देखिए इधर से चार चैन, फिर सिंगल क्रोशिया, फिर चार चैन, फिर सिंगल क्रोशिया, पाँच चैन, फिर सिंगल क्रोशिया, फिर चार चैन, फिर सिंगल क्रोशिया, फिर चार चैन, फिर सिंगल क्रोशिया देकर सभी पे ये चार चार हैं जो सभी का कप करेंगे, फिर सेंटर में करेंगे। इस तरह से पूरा राउंड हम इस तरह से कंप्लीट कर लेते हैं। देखिए अब इसको यहाँ सेंटर में हमने डालकर सिंगल क्रोशिया और यहाँ पे अटैच कर देंगे इसके स्लिप स्टिच से। अब एक चैन डालकर इसको हमने कट कर देना है। देखिए इस तरह से ये बनकर आ गया है। देखिए कितना प्यारा लग रहा है। अब हमने देखिए क्या करना है, अब इसके नीचे करनी है बीडिंग जो हमने ये बनाए हैं। अब देखिए हमने इसको यहाँ से उठाना है, ये ऊपर वाला देखिए जो हमारी चैन बनकर आती है पूरी में नहीं हमने डालना, इस वाली साइड में से हमने इसको डालना है क्रोशिए को। देखिए हम यहाँ से स्टार्ट करेंगे, यहाँ से, यहाँ से सिंगल क्रोशिया। अब हमने देखिए इसको यहाँ से डालना है। देखिए जो हमारे पास चैन के दो धागे होते हैं, एक इस साइड एक उस साइड, आगे वाली साइड का हमने उठाना है इस तरह से, दो तीन चार। देखिए हमने यहाँ पे नौ बार बनाया था, चार में बना लिया हमने। फिफ्थ के अंदर हमने देखिए दो बनाने हैं, एक और दो। अब फिर से हमने देखिए एक दो तीन और चार।
सिंगल क्रोशिया ही बनाना है हमने पूरे राउंड में। देखिए चार बनाने के बाद अब हमने यहाँ पे बनाना है सिंगल क्रोशिया। अब फिर से हमने यहाँ पे फर्स्ट वाले को उठाना है इस तरह से। चलिए इस तरह से हम इसको राउंड को कंप्लीट करते हैं। तीन चार बार बनाया, फिर फिफ्थ के अंदर हमने दो सिंगल क्रोशिया बना देने हैं। देखिए इस तरह से। फिर आगे के जो फोर हैं उसके ऊपर भी हमने एक एक बनाना है। अब यहाँ पे सिंगल क्रोशिया बनाना है, नीचे से लेकर आना है इसको। देखिए इस तरह से हमने इसको कंप्लीट करना है पूरा। देखिए इस तरह से ये हमारा राउंड कंप्लीट हो गया है। अब देखिए हमने इसको यहाँ पे अटैच कर देना है स्लिप स्टिच से, और इसको हम कट कर, कट नहीं करेंगे, इसको यहीं पे छोड़ देंगे। अब देखिए हमने ये वाले कलर को ही लगाना है। देखिए जो हमने यहाँ पे इसको पहले हमने यहाँ पे ले आना है। देखिए जो हमने यहाँ पे पिंक वाली की चैन थी उसके अंदर एक धागा था, ये वाइट के ऊपर उठा लिया था। अब जो पीछे धागा बचा है उसको उठाना है। देखिए पहले हम इस वूल को यहाँ पे कर लेंगे, वाइट वाले को यहाँ पे। अब इसको अटैच करेंगे इस तरह से, दो तीन चैन बनाएंगे। अब देखिए एक यहाँ पे हमारे पास नौ बनाए थे। देखिए वाइट पे हमने फिफ्थ के अंदर दो दो बनाए थे। अब देखिए हमने एक बना लिया सिंगल क्रोशिया। देखिए एक बना लिया हमने डबल क्रोशिया। अब दूसरी में चैन में ये दो, अब ये तीन, ये चार, देखिए एक हमने छोड़ दिया, हमारे पास नौ थे, मैंने एक यहाँ पे छोड़ दिया था। तो हमने देखिए एक छोड़ेंगे तो देखिए यहाँ पे हमने दो डाले थे एक चैन में, फिफ्थ में, ये हमारी फिफ्थ वाली चैन है। अब हमने देखिए एक, दो, तीन, चार, चार चैन डालकर, पांच चैन डालकर हमने यहीं से दोबारा एक डबल क्रोशिया बनाना है। एक हो गया, ये दो, तीन, चार, एक छोड़ देंगे हम। देखिए यहाँ से एक जो है हमारी चैन वो छोड़ देंगे। अब हमने नेक्स्ट में जाना है। देखिए ये वाली एक छोड़ देंगे, दूसरी में बनाएंगे। चार, फोर्थ के अंदर हमने दो बार बनाना है। देखिए इस तरह से पहले पांच चैन बनाएंगे, तीन, चार, पाँच। अब यहीं पे फिर से हमने डबल क्रोशिया करना है। देखिए एक ये हो गया, दो, तीन, चार, एक को हम छोड़ देंगे। स्टार्टिंग में भी हमने इसको इधर से छोड़ना है, इधर से भी छोड़ना है। इस तरह से देखिए हमने इसको कंप्लीट कर लेना है। चलिए पूरे राउंड में हम इसको इसी तरह से कंप्लीट कर लेते हैं। देखिए इस तरह से ये राउंड कंप्लीट हो गया है। अब देखिए हमने इसको यहाँ पे अटैच करेंगे। यहाँ पे तीन चैन बनाई थी, इसको हमने यहाँ पे अटैच कर देना थर्ड चैन के अंदर, और अब इसको हम कट कर देंगे। देखिए अब हमने लास्ट में ये वाइट वाला राउंड बनाना है। अब देखिए इसको हमने, आप कहीं से भी स्टार्ट कर ले। देखिए हमारे पास ये आठ डबल क्रोशिया हैं, आप यहाँ से स्टार्ट करें, आठ डबल क्रोशिया के ऊपर आठ सिंगल क्रोशिया बना लें। फिर देखिए यहाँ पे सिंगल क्रोशिया बनाना है, एक दो तीन चार, चार चैन बनाएंगे, सिंगल क्रोशिया, एक दो तीन चार, चार चार बनाएंगे और सिंगल क्रोशिया। अब एक दो तीन चार पाँच, पाँच चैन बनाएंगे, यहाँ पे सिंगल क्रोशिया, फिर से एक, दो, तीन, चार। अब चार चैन बनाई है, फिर से सिंगल क्रोशिया, फिर से चार चैन, दो, तीन, चार, फिर सिंगल क्रोशिया। देखिए इस तरह से हमने इसको बनाना है। एक बार चार चैन, दो बार चार चैन बनानी है, एक बार पाँच, दो, फिर दो बार चार चैन। फिर देखिए आगे नेक्स्ट हमारे पास एट डबल क्रोशिया है। एट डबल क्रोशिया के ऊपर एट सिंगल क्रोशिया करने हैं इस तरह से। अब देखिए इसके अंदर पहले हम सिंगल क्रोशिया करेंगे, फिर फोर चैन बनाएंगे, फोर चैन बनाकर सिंगल क्रोशिया, फिर फोर चैन, फिर सिंगल क्रोशिया, फिर फाइव चैन, फिर सिंगल क्रोशिया, फिर फोर चैन, इसको पास पास कर देंगे और लास्ट बार फोर चैन और सिंगल क्रोशिया। इस तरह से। अब देखिए जो हमारे पास ये डबल क्रोशिया है, इनके ऊपर डबल सिंगल क्रोशिया करते हुए जाना है। इस तरह से हमने इस राउंड को कंप्लीट करते हुए पूरा कर लेना है। देखिए अब हम इसको यहाँ पे स्लिप स्टिच कर देंगे इस तरह से। अब हम इसको कट कर देंगे। देखिए इस तरह से ये घेरा कंप्लीट हो गया है। देखिए इस तरह से ये दिखाई देती है। देखिए इस मुकुट को बनाने के लिए देखिए हम पैंतालीस चैन डालकर पैंतालीस डबल क्रोशिया बना ली हैं, दोनों कलर के एक एक राउंड बना लिया है। अब देखिए हमने सीधी साइड अंदर की तरफ करेंगे। देखिए जो हमारा चैन वाला है वो वहाँ नीचे करेंगे, उसको हमने इस तरह से पकड़ लेना है। देखिए आप इसको जितने भी लड्डू गोपाल के साइज़ आपको बनाना है उसका आप देखिए इस तरह से राउंड नाप कर चैन बनाकर इस तरह से नाप कर एस और इस तरह से करके देख लें तो आपको पता चल जाएगा कि हमें कितनी चैन की ज़रूरत है। देखिए ये चार और पाँच नंबर के लड्डू गोपाल जी के लिए हम इतना ही बनाएंगे। छः नंबर के लिए आप पचास चैन डाल लें, तीन चार पाँच के लिए हम इतना ही बना लेते हैं। देखिए अब इसकी हमने सिलाई कर देनी है। देखिए पहले तो हम इसको यहाँ से सिलेंगे। देखिए सबसे पहले हमने इसको यहाँ पे एक यहाँ पे एक टांका लगा लेंगे, फिर यहाँ से इसकी सिलाई करेंगे।
इस तरह से हमने इसको सिल देना है। अब देखिए इस तरह से सिलाई करने के बाद हम इसको थोड़ा थोड़ा सा इधर ले आएंगे। अब देखिए हमने इसको सारा इस तरह से सिल देना है, यहाँ से लेकर यहाँ तक। चलिए हम इसको यहाँ से यहाँ तक सिल देते हैं। देखिए इस तरह से सिलाई करने के बाद जो हमारा मुकुट रेडी हो गया है। अब देखिए हमें इसके ऊपर जैसे हमने ड्रेस के ऊपर थोड़ा सा डिज़ाइन बनाया है वो बनाएंगे। अब देखिए हमने पहले इसके अंदर छः चैन बना ली है। देखिए छः चैन बनाने के बाद फर्स्ट चैन के अंदर हमने डबल क्रोशिया बनाना है इस तरह से। अब देखिए ये बी वन कर आ गया हमारे पास, तीन चैन डालकर चार चैन डालकर इसको हम टर्न करेंगे। अब हमने देखिए ट्रिपल क्रोशिया से इसके अंदर करना है। पहले हमने इसमें से निकालना है, फिर इधर से इस तरह से हमने वर्क करना है इसके ऊपर। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ। देखिए इस तरह से हमने वर्क करना है। अब देखिए इसके ऊपर हमने सबसे पहले हमने देखिए इसको यहाँ से वूल को अटैच करना है। अब देखिए हमने एक, दो, तीन चैन डालकर यहाँ से देखिए पहले वाली चैन से सिंगल क्रोशिया करना है यहाँ से।
देखिए इसके अंदर हमने एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह और तेरह बार बनाया है। अब देखिए हमने इसके अंदर एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः छः बार बनाकर जो सेवन्थ का सेंटर का है हमारा, उसके अंदर दो बार सिंगल क्रोशिया करना है। अब तीन चैन डालकर देखिए इसको यहाँ पे इस तरह से हमने अटैच कर देना है। अब इसको हम यहीं पे छोड़ देंगे वाइट वाले को। अब देखिए हमने ये नेक्स्ट कलर लगाना है। देखिए इसको हमने वाइट की जो पीछे से स्टार्ट करेंगे इसको हम यहाँ से, पहले तो देखिए वूल को हम इसको यहीं से अटैच करेंगे ये वाले धागे से। चार चैन डालकर देखिए अब हमने इसको ये पीछे से ये हम इसको यहीं से अटैच करेंगे। अब जितने भी हमने देखिए पहले छः बार डबल क्रोशिया बनाना है।
अब देखिए ये हमारा सेंटर वाला, इसमें हमने पहले डबल क्रोशिया बनाना है, फिर चार चैन बनानी है, फिर से इसी के अंदर डबल क्रोशिया बनाना है। अब इधर फिर जितने हमारे पास बचेंगे सभी के ऊपर हमने डबल क्रोशिया बना देना है। कि तीन चैन बनाकर इसको हम यहाँ नीचे अटैच कर देंगे यहाँ पर। अब इसको कट कर देंगे। देखिए तीन चैन बनाकर इसको यहाँ पे अटैच कर दिया हमने। अब इस तरह से हमारा ये वर्क। अब देखिए जो ये वाइट वाला हमने छोड़ा था इसको हमने देखिए ये सारे धागे हम बाद में सेट कर देंगे। अब देखिए हमने यहाँ पे सिंगल क्रोशिया बनाते हुए इसको लेकर जाना है। दो, तीन, चार, चार बार सिंगल क्रोशिया कर दिया हमने। देखिए अब हमने इसके अंदर हाफ डबल क्रोशिया करेंगे यहाँ से इस तरह से। अब हमने यहाँ पे डबल क्रोशिया बनाएंगे। डबल क्रोशिया बना के अब देखिए हमने यहाँ पे जाना है, एक चैन बनाकर सिंगल क्रोशिया करना है। अब फिर से यहाँ पे सिंगल क्रोशिया। अब जितने भी हमारे पास यहाँ चैन है सभी के अंदर एक एक सिंगल क्रोशिया करते हुए हमने जाना है। देखिए इसके अंदर हमने पहले तीन के अंदर एक एक सिंगल क्रोशिया किया, फिर हमने यहाँ पे दो बार सिंगल क्रोशिया कर दिया, तो फिर तीन के बाद फिर से हमने दो बार सिंगल क्रोशिया कर देना है यहाँ पर।
कि इस तरह से शेप आ जाएगी। अब हमने यहाँ पे सिंगल क्रोशिया करना है, चार चैन बनानी है, फिर से सिंगल क्रोशिया करना है, फिर चार चैन, फिर सिंगल क्रोशिया, फिर पांच चैन, जैसे हमने ड्रेस के अंदर बनाया है, फिर चार चैन, इस तरह से। अब हमने यहाँ पे सिंगल क्रोशिया, अब देखिए सिंगल क्रोशिया बनाने के बाद हमने यहाँ पे एक डबल क्रोशिया बनाना है पहले, फिर यहाँ पे, अब यहाँ पे देखिए हम तीन चैन बनाकर अब यहाँ पे सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। अब इस तरह से। अब हमने यहाँ पे एक सिंगल क्रोशिया बना देना है और अब यहाँ पे, यहाँ पे पहले डबल क्रोशिया, फिर हाफ डबल क्रोशिया, फिर एक सिंगल क्रोशिया डालकर इसको यहाँ पे हम अटैच कर देंगे। देखिए इस तरह से हमने ये डिज़ाइन बना लेना है। अब ये धागे सारे हमने इसके पीछे सेट कर देना अच्छे से। देखिए हमने इसको यहाँ पे अटैच कर देना है इस तरह से, यहाँ पे आप इसको सुई धागे से यहाँ पे अटैच कर दें। देखिए इस तरह से ये हमारा Mukut तैयार हो गया है। देखिए ड्रेस के साथ बिल्कुल मैचिंग Mukut। अगर आपको हमारी इस ड्रेस की वीडियो पसंद आई प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। Thank you.